हो गया। हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का रोजगार विद Ankit चैनल पर। तो क्या हाल है भाई सभी के, एक बार जुड़ेंगे और आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक, नया टॉपिक और बहुत मजा आपको आने वाला है, क्योंकि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनको हम बहुत अलग तरीके से पढ़ेंगे। आपने अगर पहले कहीं पढ़ा होगा इनको तो आपने एक तरीके से पढ़ा होगा कि ये बराबर ये बराबर, कुछ फॉर्मूले बेस्ड चीजें आपने पढ़ी होंगी। हम पढ़ेंगे कॉन्सेप्ट बेस्ड, यानी कि साधारण ब्याज हम तो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको फील आने लगेगी कि यार हमें अब फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, हम बिना फॉर्मूले के भी बहुत सारी चीजों को बहुत आसानी से कर सकते हैं। और वो चीज आपको देखने से ही आएगी, है ना, समझने से आएगी। ऐसा नहीं है कि हवा में मैं कुछ ऐसे लकड़ी फिराऊं और आपको आ जाए, ऐसा नहीं है, है ना। तो यहां पर सिंपल इंटरेस्ट चैप्टर शुरू करने वाले हैं। दो तरह के इंटरेस्ट होते हैं, दो तरीके के ब्याज होते हैं, एक होता है साधारण ब्याज, एक होता है चक्रवृद्धि ब्याज, जिसको बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट। उसको हमने अलग रखा हुआ है। सबसे पहले तो मेरा सवाल आप लोगों से ये है, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने पैसा ब्याज पे उठाया हुआ है? थम्स अप करके बताओ, सच सच बताना, देखो ईमानदारी से, झूठ कोई नहीं बोलेगा, नहीं तो सबके स्टेटमेंट निकलवा सकता हूं बैंक से मैं। बताओ जिन्होंने पैसा यारी दोस्ती में ही आस पड़ोस में पैसा ब्याज पे उठाया हुआ है, और वो लोग भी थम्स अप करके बताएंगे जिनको जो बहुत अच्छी नॉलेज ब्याज में रखते हैं। जैसे किसी की भाई गांव में होता है ना कमेटी, पता नहीं मेरी तो समझ में आज तक आया नहीं, कमेटी वमेटी उठती है और ब्याज पे पैसा होता है, तो उसमें बहुत बहुत तगड़ा दिमाग चलता है उनका। ऐसे हैं लोग कोई से बताओ जल्दी से, कितने लोग हैं ऐसे? ऐसे ही है ना। हाँ, तो एक करा गुरु जी पैसे ही ना कहाँ से उठाए ब्याज पे, आ जाएंगे बच्चे, आ जाएंगे, आप पढ़ते रहो, यही लाइन है जो आपके पास पैसा लाएगी। ओके गुड, ऐसे करे जाओ, खूब ब्याज खाओ, जितना तुमसे खाया जाए ना खूब ब्याज खाओ बेटा, खूब ब्याज के पैसे उड़ाओ। अच्छा, आधे ऐसे भी जिन्होंने लिए भी हैं। ओके चलो ठीक है, पढ़ते हैं भाई चीजों को कैसे क्लियर किया जाए। अब साधारण ब्याज की बात करते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज को मैंने बिल्कुल उठाकर अलग रखा हुआ है। चक्रवृद्धि ब्याज को हम छेड़ेंगे ही नहीं, साधारण ब्याज में अलग से उसको पढ़ेंगे। फिर एक क्लास में मिक्स ले लूंगा साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि में जो मिक्स क्वेश्चन आते हैं साधारण और चक्रवृद्धि के, उसकी मैं एक क्लास मिक्स की आपको अलग से ले लूंगा, एक दो क्लास जो भी होंगी, है ना। फिलहाल हमारा जो फोकस रहेगा वो सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज पर होगा। आप में से कोई बता सकता है साधारण ब्याज क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, कोई बताओ।
अरे भाई ठीक है, बस करो, बताओ जल्दी से। आप में से कोई बताएगा कि साधारण ब्याज क्या होता है, क्यों हम साधारण ब्याज को साधारण ब्याज ही बोलते हैं, क्यों हम चक्रवृद्धि ब्याज को चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं, वो तो हम बाद में पढ़ेंगे। साधारण ब्याज का मतलब क्या होता है बच्चे, आपको जैसे ही मैंने कहा कि साधारण ब्याज का मतलब क्या होता है, तुरंत आपके दिमाग में एक बात आनी चाहिए कि जो ब्याज केवल मूलधन पर लगता हो, किस पर लगता हो? जो ब्याज केवल मूलधन पर लगता हो, मूलधन यानी कि प्रिंसिपल, मूलधन पर लगता है, लगता है, ठीक, केवल मूलधन पर लगता है। समझेंगे भी कुछ अलग तरीके से, करेंगे भी कुछ अलग तरीके से। सबसे पहली बात आपने क्या सीखी कि अगर साधारण ब्याज है ना तो केवल मूलधन पर लगेगा। सर इससे क्या मतलब है केवल मूलधन, क्या है ये केवल मूलधन? मैं आपको बताता हूं क्या है। बच्चे सपोज मैंने कहा कि आपके पास बहुत सारा पैसा है, आप बता नहीं रहे हो मुझे भी, घर वालों को भी नहीं बता रहे हो, आपके पास बहुत सारा पैसा है। सपोज आपके पास इतना सारा पैसा है, इतना सारा पैसा है कि मैं लिख दूं उसे कि आपके पास दस हजार रुपया है। इतना सारा पैसा आप छुपा के बैठे हो, दस हजार रुपया, और किसी को बता नहीं रहे हो, और सबसे बोलते हो भाई साहब कहाँ यार, कुछ भी नहीं, गरीब आदमी है, ऐसे आप बोलते हो सबसे, लेकिन आपके पास दस हजार रुपए का बजट है। अब दस हजार रुपये आपके पास है और आपने किसी को ब्याज पे उठाने की सोची। ब्याज पे उठाना मतलब क्या होता है, हमारे इधर नॉर्थ में बोलते हैं ब्याज पे उठाना मतलब किसी को ब्याज पे देना। तो आपने ब्याज पे उठाने की सोची दस हजार रुपया। अब भैया रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वार्षिक। जब भी हम सवाल करेंगे ना, वार्षिक दर लगती है। यहां पर बैंक के हिसाब से हम चलते हैं, बैंक जब भी रेट लगाता है वार्षिक लगाता है ना। आप तो महीने का ब्याज लेते हो, यार दोस्तों में पैसे उठाते हो, महीने का ब्याज लेते हो। वो बात अलग है कि यार दोस्त ब्याज तो ब्याज मूलधन भी नहीं देते, वो बात अलग है, लेकिन महीने का ब्याज वो रेट अलग है। यहां बैंक का जो रेट होता है वो वार्षिक होता है, तो हम जो हमारा स्टैंडर्ड रेट होता है एनुअली रेट, उसको कैलकुलेट करेंगे। मैंने कहा दस परसेंट वार्षिक रेट है, क्या बोला मैंने, दस परसेंट वार्षिक है दर। अब दर से क्या मतलब है, सबसे बड़ा सवाल तो यही आ जाएगा कि सर दर से क्या मतलब है, दस परसेंट वार्षिक दर से क्या मतलब है, दर का भी बताओ पहले, उसकी बात बाद में करेंगे दस हजार की। अब जब हमने दर का नाम सुना तो दर को भी देख लेते हैं। दर का मतलब क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं रेट। चलो पहले इसी का कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, फिर दस हजार के पास आएंगे। दस हजार को थोड़ी देर के लिए छुपा के रखो, थोड़ी देर के लिए छुपा के रखो। अभी फिलहाल बात करेंगे दर की। दर का मतलब होता है बच्चे, एक साल में किसी मूलधन पर मिलने वाला ब्याज, एक साल में किसी मूलधन पर मिलने वाला प्रतिशत, ये आप बोल सकते हो। एक वर्ष में, एक वर्ष में किसी मूलधन पर, किसी निश्चित मूलधन पर, किसी निश्चित मूलधन पर मिलने वाला मिलने वाला प्रतिशत, ये आप बोल सकते हो। एक साल में, एक वर्ष में किसी निश्चित मूलधन पर मिलने वाला प्रतिशत एक साल का, है ना, क्या होगा, वो दर होगा। अगर मैंने बोला दस परसेंट तो यानी कि मूलधन पे एक साल में कितने परसेंट मिलेगा, दस परसेंट मिलेगा। एक वर्ष में किसी निश्चित मूलधन पर मिलने वाला प्रतिशत ही क्या होता है, दर होता है, है ना। और इसी को ही हम क्या बोलते हैं, ब्याज भी इसी को ही बोलते हैं। ऐसा कैसे बोलते हैं, बताएंगे वो चीज, अभी टेंशन मत लो, अभी दस हजार निकाल लो, जो छुपा के रखे हैं ना वो पैसे निकाल लो, वो भी बताएंगे आपको ब्याज क्या होता है। यहां पर मैंने कहा आपकी जेब में दस हजार रुपया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट मैंने कितना बोला, रेट ऑफ इंटरेस्ट बोला मैंने दस परसेंट। आप मुझे बताओ एक साल बाद अगर मैं पैसा देखूं तो एक वर्ष बाद कितना पैसा हो जाएगा, एक वर्ष में कितना पैसा हो जाएगा? आप कहेंगे सर एक वर्ष में तो दस परसेंट रुपया मिलेगा, तो कितना ब्याज मिलेगा, मूलधन पर कितना ब्याज मिलेगा, जल्दी से मुझे बता दो, केवल मूलधन पर लगता है। तो आप कहेंगे सर दस परसेंट एक वर्ष में, तो दस हजार का दस परसेंट कितना हो गया सर, एक हजार रुपया। यानी कि अगर आप किसी व्यक्ति को दस हजार रुपया उधार पर देते हो ना और दस परसेंट का रेट लगाते हो, तो एक साल बाद उसका ब्याज कितना बन जाएगा, एक हजार रुपया बन जाएगा। मैंने कहा अगली साल का भी बता दो, अगली साल का, अगले वर्ष का ही बात करता हूं मैं, ये फर्स्ट ईयर की मैंने बात करी है, मैं फर्स्ट लिख देता हूं यहां पर। सेकंड ईयर की भी बताओ मुझे जल्दी से, सेकंड ईयर में कितना ब्याज मिलेगा। तो यहां पर आकर कहानी पलटती है। यहां तक अगर मैं बात करता तो साधारण और चक्रवृद्धि दोनों समान थे, दोनों समान थे, लेकिन जैसे ही मैं दूसरे वर्ष में आया, यहां पर आकर दोनों के रास्ते बदल गए। साधारण अपने अलग रास्ते को हो गया और चक्रवृद्धि अपने अलग रास्ते को हो गया दूसरे वर्ष में। पहले वर्ष में कोई फर्क नहीं पड़ता, दूसरे वर्ष में क्या हुआ, दूसरे वर्ष में कहानी बदली, जज्बात बदले। हुआ क्या, दूसरे वर्ष में साधारण ब्याज मिला दस परसेंट, क्योंकि वो केवल मूलधन पर मिलेगा, केवल मूलधन पर। तो यहां पर भैया दूसरे वर्ष भी कितना रुपया मिल गया, एक हजार रुपया, दस हजार का दस परसेंट। मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूं, चक्रवृद्धि ब्याज जब हम पढ़ेंगे ना तो दूसरे वर्ष में कहानी कैसे बदलेगी। हमें जब साधारण ब्याज की बात की तो ये दस परसेंट केवल इस दस हजार पर मिला जो कि मेरा मूलधन था, लेकिन जब मैं चक्रवृद्धि ब्याज आपको पढ़ा रहा हूंगा ना तो वो ब्याज इस पर तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो पहली साल में ब्याज कमाया है ना आपने, जो पहली साल में ब्याज कमाया उस पर भी मिलेगा। तो ब्याज के ऊपर ब्याज लगने वाला ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज, लेकिन उसकी कहानी अभी साइड में रखो। मैं बात कर रहा हूं साधारण ब्याज की, जो केवल मूलधन पर लगता है, उसे कोई मतलब नहीं है कि कितना क्या सीन है। मैं बात करता हूं थर्ड ईयर की, यहीं से एक बहुत अच्छी चीज निकाल के लेकर आऊंगा, टेंशन मत लो, देखना।
फॉर्मूले की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। थर्ड ईयर की मैंने बात करी, थर्ड ईयर में भी कितना परसेंट, दस परसेंट। सर ये भी एक हजार, ये भी एक हजार रुपया। चलो ठीक है, यहां तक की कहानी आपने सीखी। आगे भी अगर मैं बढ़ता जाऊंगा तो हर वर्ष मुझे दस दस परसेंट मिलता जाएगा, हर वर्ष मुझे दस दस परसेंट मिलता जाएगा। यहां तक की कहानी आपको क्लियर हुई। अब मुझे बता दो तीन साल का टोटल ब्याज कितना है। तीन साल का जल्दी से बच्चे बता दो, तीन साल का टोटल ब्याज कितना है, जल्दी से बताओ तीन साल का। तो आप कहेंगे सर हजार हजार हजार, टोटल कितना हो गया सर? तीन साल का टोटल साधारण ब्याज हो गया तीन हजार रुपया। तीन साल का टोटल जो ब्याज है वो तीन हजार रुपया है, ये बात क्लियर है। अब ओके, इसको थोड़ा सा साइड में करते हैं, थोड़ा सा इसको साइड में करते हैं, यहीं पर रखूंगा और इसको आप देखना, तीन हजार रुपया आपने निकाला ना अलग अलग, मैं इसको रफ करता हूं। बच्चे मैंने कहा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो दस परसेंट है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? दस परसेंट। दस परसेंट का मतलब क्या है? एक साल में जो ब्याज है वो दस परसेंट मिल रहा है। एक साल में जो ब्याज है कितना? टेन परसेंट, दस परसेंट मिल रहा है। अगर मैं बात करूंगा एक साल की तो एक साल में कितना ब्याज? एक साल में दस परसेंट ब्याज मिलेगा। अगर मैं बात करूंगा दो साल की, ये साधारण ब्याज का ही स्पेशलिटी है ये। अगर मैं बात करूंगा दो साल की ना, तो भैया दो साल में दस परसेंट का डबल कर दो, दो साल में बीस परसेंट मिलेगा। दो साल में बीस परसेंट ब्याज, दस परसेंट अगर एक साल का है तो दो साल का बीस परसेंट। जल्दी से मुझे बता दो तीन साल का ब्याज कितना होगा, जल्दी से। केवल साधारण ब्याज का कॉन्सेप्ट है ये, क्योंकि वो हर बार केवल मूलधन पर लगेगा, केवल मूलधन पर। तो दस परसेंट पहले साल, दूसरे साल भी दस परसेंट, तीसरे साल भी दस परसेंट, तो तीन साल का ब्याज कितना होगा? आप कहेंगे सर तीन को एक साल के ब्याज से गुणा कर दो, एक साल का ब्याज दस परसेंट तो तीन साल का तीस परसेंट हो जाएगा। तीन साल का कितना होगा सर? तीस परसेंट ब्याज हो जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं चार साल का ब्याज, सर एक साल का दस परसेंट, चार साल का चालीस परसेंट। मैं कहूं दस साल का ब्याज, सर एक साल का दस परसेंट, दस साल का सौ परसेंट ब्याज। मैं कहूं, मैं कहूं दो सौ साल का ब्याज, दो सौ साल का ब्याज कितना होगा? जल्दी से मुझे बता दो बच्चे, दो सौ साल का ब्याज कितना होगा? दो सौ साल का। तो आप इस तरीके से तो निकालने में तो बूढ़े हो जाओगे, हर साल का एक एक करके। बताओ जल्दी से मुझे बताओ, अगर मैं कहूं दो सौ साल का ब्याज कितना होगा तो आप कहेंगे सर एक साल का दस परसेंट, दो सौ साल का दो सौ से गुणा कर दो, सर ये दो हजार परसेंट हो जाएगा।
200 साल का ब्याज होगा 2000 परसेंट। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना? यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि साधारण ब्याज अगर एक साल का जो दर होती है ना, वो एक साल का ब्याज होती है। जहां भी दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिखे ना, दिमाग में सेट कर लो रेट ऑफ इंटरेस्ट, दर का मतलब है एक साल का ब्याज, बस एक साल का ब्याज। मतलब क्या, दर जहां भी दिखे, रेट जहां भी दिखे, दिमाग में तुरंत एक घंटी बजनी चाहिए, दर का मतलब है एक साल का ब्याज, एक साल का ब्याज, बस एक साल का ब्याज। दर का मतलब है एक साल का ब्याज। दस साल की बात करेगा, मैं एक साल के परसेंट से गुणा कर दूंगा रेट ऑफ इंटरेस्ट से, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आई। अब देखना, मुझे तीन साल का ब्याज कितना मिला, तीस परसेंट मुझे तीन साल का ब्याज मिला। बहुत गौर से पेन कॉपी को साइड में रख दो, समझोगे ना, मैं कह रहा हूं कभी जिंदगी में भूल ही नहीं पाओगे ब्याज को, कभी नहीं भूल पाओगे। तीन साल का ब्याज कितना हो गया, तीस परसेंट। और भैया मेरे पास मूलधन कितना है, दस हजार, तो मुझे दस हजार का तीस परसेंट कितना ब्याज मिलेगा तीन साल में, तीन साल में मिलेगा दस हजार का तीन परसेंट निकाल दो, आपका आंसर तीन हजार आ जाएगा। क्या बच्चे ये वही तीन हजार है जो आपने अलग अलग वर्ष में निकाला था? जो आपने अलग अलग वर्ष में निकाला था, क्या ये तीस परसेंट अगर मैं डायरेक्ट निकाल दूं वही मुझे मिल जाएगा? तो बेटर है कि जब मुझसे साधारण ब्याज की बात करेगा तो मैं सीधा प्रतिशत को वर्ष से गुणा कर दूंगा, सीधा प्रतिशत को वर्ष से गुणा कर दूंगा। ये तो हो गया कॉन्सेप्ट। चलो ये बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट सिखाया। अब वो चीज थोड़ा सा पढ़ लेते हैं जो फॉर्मूला वगैरह है, वो पढ़ना जरूरी है। बहुत सारे सवालों में वो फॉर्मूला से भी हम चीजें आसान कर सकते हैं। हर चीज हमको आनी चाहिए, हर चीज हमको आनी चाहिए। जैसे फॉर्मूला क्या है भाई, फॉर्मूला है साधारण ब्याज बराबर, सब जानते हैं, सभी जानते हैं, जो मैथ बैकग्राउंड से है वो भी, जो मैथ बैकग्राउंड से नहीं है वो भी जानते हैं कि साधारण ब्याज बराबर क्या होता है। आप कहेंगे सर ये होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन क्या होता है? जो पैसा ब्याज पर दिया गया है, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में क्या बोलते हैं, principal, principal rate and time into hundred. साधारण ब्याज को एसआई, शॉर्ट में क्या बोल देते हैं, एसआई बराबर पीआरटी अपॉन हंड्रेड। पीआरटी यानी कि principal into rate into time upon hundred, इसको इंग्लिश में बोल देते हैं। तो क्या समझे आप यहां से? आप समझे साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन यानी कि जो पैसा ब्याज पर दिया गया, जो पैसा ब्याज पर दिया गया, दर यानी कि कितने रेट पर दिया गया, टाइम यानी कि समय, कितने समय के लिए दिया गया, अपॉन हंड्रेड आपका साधारण ब्याज आ जाएगा। एक वर्ड और होता है मिश्रधन। मिश्रधन बड़ा प्यारा वर्ड है। मिश्रधन यानी कि अमाउंट, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, अमाउंट।
अमाउंट जिसको बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि मूलधन, जितना पैसा आपने उधार दिया और उसमें ब्याज जोड़ दो, उसमें ब्याज जोड़ दो तो आपका मिश्रधन बन जाता है। अमाउंट बराबर क्या होगा? आप कहेंगे कि सर जो पैसा मैंने उधार दिया वो और उसमें जितना ब्याज जुड़ के मिला वो। तो मिश्रधन का मतलब होता है मूलधन प्लस साधारण ब्याज, मूलधन प्लस साधारण ब्याज। तो ये चीज भी आप थोड़ी सी सीखें। ओके, एक और स्टार बना के लिखेंगे कॉपी में कि मूलधन, मूलधन हमेशा कितना होता है? हमेशा हम मूलधन को 100% मान के चलते हैं। साइड में बना के लिख लो कहीं भी, ये काम आएगा जब मैं सवाल कराऊंगा। मूलधन यानी कि 100%, भाई कोई पैसा आप देते हो 100% होता है अपने आप में, अब उस पे 10%, 20%, 30% ब्याज मिलेगा तो वो कितना हो जाएगा? जैसे सपोज मैंने आपसे कहा कि किसी धनराशि पर 10% ब्याज मिला, 10% साधारण ब्याज मिला, 10% साधारण ब्याज मिला, तो बच्चे 3 साल बाद, मैं आपसे पूछता हूं 3 साल बाद, 3 साल बाद अमाउंट मिश्रधन और नहीं मूलधन, मूलधन और मिश्रधन का रेशियो क्या होगा? जल्दी से मुझे बता दो, मूलधन और मिश्रधन का अनुपात क्या होगा? अब तो आप सीख चुके हो, अब तो आप सीख चुके हो कि अगर दस, दस परसेंट Simple Interest की बात कर रहा है और उसने कहा 3 साल बाद मूलधन और मिश्रधन का अनुपात कितना होगा। मैंने कहा मूलधन अपने आप में 100% होता है, यह बात आप फिक्स कर लो, मूलधन अपने आप में 100% होता है, यस। अब मिश्रधन मतलब होता है मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन कितना है 100% और ब्याज कितना मिला है बच्चे, अगर 10% एक साल का तो 3 साल का कितना परसेंट, अगर 10% एक साल का तो 3 साल का कितना परसेंट सर 30%। जोड़ देंगे कितना आएगा 100% अनुपात 130%, कितना आ गया, ये आ गया 10 अनुपात 13, आपका आंसर आ गया अनुपात में। ठीक है, तो मिश्रधन से आप क्या समझे कि जब भी आपको मिश्रधन निकालना है तो मूलधन में ब्याज को मैं ऐड कर दूंगा, मेरा मिश्रधन मुझे मिल जाएगा। एक बात क्लियर हुई है ना, बिल्कुल क्लियर हुई। ओके, तो अब मुझे बताना कि 10% Simple Interest है, 3 साल बाद मूलधन मिश्रधन का ब्याज आपने सीखा। अब मैं एक दो सवाल आपको करा देता हूं, फिर पीडीएफ की तरफ चलेंगे। पीडीएफ की तरफ चलेंगे, मैं एक बार सवाल लिख देता हूं यहां पर।
सवाल लिख देता हूं, क्वेश्चन। भाई मैंने कहा कि मूलधन है, मूलधन है कितना? मूलधन है पांच हजार रुपया, यानी कि ब्याज पर पांच हजार रुपया दिया गया है। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो दर है वो पांच परसेंट है। जो समय है, जो समय है वो चार वर्ष है। तो जल्दी से मुझे बता दो साधारण ब्याज कितना होगा, जल्दी से मुझे बता दो बच्चे। बेटर है कि आप बिना फॉर्मूले के करके देखो इस सवाल को, बिना फॉर्मूले के करके देखो। आपको पता चला पांच हजार रुपया है मूलधन, रेट ऑफ इंटरेस्ट है पांच परसेंट, साधारण ब्याज कितना होगा चार साल का। आप कह सकते हो कि सर साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन कितना है पांच हजार रुपया, दर कितनी है पांच परसेंट, समय कितना है चार वर्ष और बटे सौ। कितना आंसर आ जाएगा? आपका आंसर आएगा एक हजार रुपया। कितना आंसर आएगा? एक हजार रुपया। लेकिन क्या आपको इतना करने की जरूरत थी? बताओ। आप देखते सीधा कि भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट है पांच परसेंट, यानी कि एक वर्ष में कितना ब्याज मिल रहा है? पांच परसेंट मिल रहा है। कितने वर्ष की उसने बात करी है? चार वर्ष की। तो चार साल में कितना परसेंट ब्याज हो जाएगा? सर चार साल में तो बीस परसेंट ब्याज हो जाएगा। चार साल में तो सर बीस परसेंट ब्याज हो जाएगा चार साल में। और अगर चार साल में बीस परसेंट है तो पांच हजार का बीस परसेंट कितना होता है? पांच हजार का सर प्रतिशत चैप्टर तो बहुत अच्छे से हम पढ़ के आए हैं, पांच हजार का बीस परसेंट तो एक हजार होता है। देखा फॉर्मूले की जरूरत पड़ी नहीं पड़ी ना, तो नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। आप कैसा भी सवाल आया बहुत अच्छे से कर जाओगे। जैसे मैं सवाल को थोड़ा सा चेंज करता हूं यहीं पर, मैं सवाल को थोड़ा सा चेंज करता हूं यहीं पर। मैंने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट है दस परसेंट, समय है आपका पांच वर्ष, समय है आपका पांच वर्ष, और भाई साधारण ब्याज है एक हजार रुपया। मूलधन बता दो कितना होगा, मूलधन बता दो कितना होगा, जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से। टाइम मंथ वंथ में दिया होगा बच्चे, सब कराऊंगा। प्रद्युमन भाई काहे टेंशन लेते हो, सब कराऊंगा, अभी तो बेसिक ही पढ़ाया है, क्यों टेंशन ले रहे हो, सारी चीजें कराऊंगा मैं आपको। मैंने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट है दस परसेंट, समय पांच वर्ष है, सिंपल इंटरेस्ट दे दिया इस बार एक हजार रुपया, तो मूलधन कितना होगा?
जल्दी से बताओ। आप फॉर्मूले से भी कर लो, साधारण ब्याज बराबर मूलधन कितना है निकालना है, दर कितनी है दस, समय कितना है पांच वर्ष है, और बटे सौ, जीरो से जीरो खत्म, पांच दूनी दस, प्रिंसिपल कितना आ जाएगा दो हजार रुपया। यस, कितना आ जाएगा दो हजार रुपया आ जाएगा। बात क्लियर हुई। लेकिन आपको इतना करने की जरूरत ही नहीं थी भाई। आप जानते हैं कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो दस परसेंट है, तो यानी कि एक साल का ब्याज कितना दस परसेंट, एक साल का ब्याज कितना दस परसेंट, तो पांच साल का ब्याज कितना होगा पचास परसेंट। बच्चे पांच साल का ब्याज आपको मिल गया पचास परसेंट। अगर पांच साल का ब्याज पचास परसेंट है और ब्याज बराबर कितना दिया हुआ है एक हजार रुपया, तो एक परसेंट का मान कितना, एक परसेंट का मान है बीस आ गया, एक हजार बटे पचास, तो भाई सौ परसेंट। मैंने कहा कोई भी मूलधन अपने आप में कितना होता है सौ परसेंट होता है, तो सौ परसेंट का मान कितना आ गया बीस गुणा सौ, भाई कितना आंसर आ गया दो हजार रुपया। कोई दिक्कत ही नहीं हुई आपको, आपने बेसिक कॉन्सेप्ट से चले और आपका आंसर आ गया, बिल्कुल सही जवाब है, है ना। ओके, अब सवाल को चेंज करता हूं, चलो मैं यहीं पर इस सवाल को चेंज कर देता हूं। मेरे पास तो ऑप्शन है, आपको रफ कॉपी में ऐसा करने से थोड़ी रफ होगा, ऐसे करके देखो अपनी कॉपी में एक बार चेंज होगा कि नहीं होगा। देखो यहां पर मैंने कहा कि ओके, एक वर्ड और जुड़ गया अमाउंट, मिश्रधन और जुड़ गया, मिश्रधन और जुड़ गया, मिश्रधन जुड़ गया। भाई उसने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, जो दर है हमारी, वो है आपकी साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। समय चार वर्ष है, समय चार वर्ष है। जो आपका मिश्रधन दिया हुआ है, जो मिश्रधन दिया हुआ है वो दिया हुआ है पंद्रह हजार रुपया, पंद्रह हजार। मूलधन पूछा है, बताओ कितना होगा। अब बताओ मूलधन बताओ कितना होगा। अब आपको लगेगा कि सर यहां पे आके कॉन्सेप्ट काम आएगा, यहां पर आकर सर कॉन्सेप्ट काम आएगा, यहां पर फॉर्मूला जो फॉर्मूला जो है वो थोड़ा सा डाउन जाएगा। क्यों? आपको कुछ मानना पड़ेगा, फिर एक्स एक्स मानना पड़ेगा। अब एक्स से तो आप इतने बच के चल रहे हो जैसे बहुत दूर कर, तो दर साढ़े बारह परसेंट है, समय चार वर्ष है, तो मिश्रधन अगर पंद्रह हजार रुपए दे दिया तो मूलधन कितना रुपया रहा होगा। आपको मैंने बताया मिश्रधन मतलब होता है मूलधन प्लस ब्याज, मूलधन प्लस ब्याज, यस। अब भाई मूलधन तो अपने आप में सौ परसेंट होता है, ब्याज आपने कैलकुलेट करना है। अगर एक साल का साढ़े बारह परसेंट तो चार साल का कितना हो जाएगा, साढ़े बारह गुणा चार होता है पचास परसेंट, साढ़े बारह गुणा चार होता है पचास परसेंट, इसमें पचास जोड़ देंगे तो मिश्रधन कितना आ गया, डेढ़ सौ परसेंट हो गया मिश्रधन। भाई सौ परसेंट में सीधा सीधा जोड़ दो मिश्रधन के लिए तो, तो डेढ़ सौ परसेंट किसके बराबर है बच्चा? आप कहेंगे सर डेढ़ सौ परसेंट है पंद्रह हजार के, एक परसेंट किसके बराबर है सर पंद्रह हजार बटे डेढ़ सौ, जीरो से जीरो खत्म, सर एक परसेंट है सौ, और मूलधन तो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, तो सौ परसेंट बराबर किसके होगा, सौ परसेंट बराबर होगा सौ गुणा सौ यानी के दस हजार। कितना होगा, दस हजार रुपया। बिल्कुल सही जवाब होगा मूलधन आपका आंसर। चीजें समझ में आई हो तो एक बार मुझे थम्स अप करके इंडिकेट कर दो कि सर चल रही है ठीक, ऐसा तो नहीं ब्याज साइड में कर निकल रहा है, मैं उस हिसाब से पढ़ा ही नहीं रहा हूं आपको कि दिमाग के बराबर में करने के लिए, आपके दिमाग में जाएगा, जितना पढ़ाऊंगा दिमाग में जाएगा, टेंशन उसकी मत लो, ठीक है। क्लियर हुआ ना कि भाई मुझे यहां तक, मुझे आप, मेरा मकसद ये था आपको ये बताना कि जब भी मुझे दर दी हो, समय दिया हो, साधारण ब्याज के लिए मैं दोनों को तुरंत गुणा कर दूंगा, मुझे उतने साल का ब्याज मिल जाएगा, मुझे उतने साल का ब्याज मिल जाएगा। पचास परसेंट मूलधन सौ परसेंट होता है, पचास में जुड़ेगा बनेगा डेढ़ सौ परसेंट, और डेढ़ सौ परसेंट किसके बराबर है, पंद्रह हजार के, एक परसेंट सौ, तो भाई सौ परसेंट कितना, दस हजार रुपया। आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। ओके चलो एक सवाल और कर दो, एक सवाल और कर दो जब कर ही रहे हो तो, कि भाई यहां पर मूलधन दिया हुआ है आपको अठारह हजार रुपया, रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दिया आपको ढाई परसेंट, ढाई परसेंट, समय दे दिया आठ वर्ष, मिश्रधन आपसे पूछ रहा है, जल्दी से बता दो मिश्रधन कितना होगा, मिश्रधन कितना होगा। <laughs> अच्छा चलो बताओ जल्दी से, आप मुझे बताओ कि अगर मूलधन अट्ठारह हजार है, दर ढाई परसेंट है, समय, ये सब वार्षिक दर है बच्चा, सब वार्षिक दर है, ये मत कहना कि सर वार्षिक है या अर्धवार्षिक, वो सब मैं बाद में चेंज कराऊंगा सवाल के हिसाब से। तो आप मुझे बताओ अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका ढाई परसेंट है, समय आपका आठ वर्ष है, तो मिश्रधन कितना होगा?
जल्दी से बता दो। तो आप कहेंगे कि सर ढाई परसेंट वार्षिक है तो आठ साल का ब्याज कितना हो जाएगा? आठ साल का ब्याज हो जाएगा, ढाई को आठ से गुणा कर दो भाई, ढाई को आठ से गुणा कर दो, आ जाएगा बीस परसेंट। कितना आ गया बच्चे? बीस परसेंट रेट आ गया, बीस परसेंट ब्याज मिल गया आठ साल का, बीस परसेंट। और मैंने कहा मिश्रधन निकालना है तो मिश्रधन कितना होता है? सौ परसेंट प्लस बीस परसेंट, सौ परसेंट प्लस बीस परसेंट कितना हो जाएगा सर? ये तो आपका एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? एक सौ बीस परसेंट। बच्चे मूलधन है अठारह हजार, अठारह हजार का एक सौ बीस परसेंट आप निकाल दो, आपका आंसर आपको मिल जाएगा, है ना? क्योंकि मिश्रधन एक सौ बीस परसेंट है भाई, सौ प्लस बीस एक सौ बीस, और मूलधन अठारह हजार है, अठारह हजार का एक सौ बीस परसेंट आपने निकाला तो आपका आंसर कितना आ गया? दो जीरो से दो जीरो खत्म, बारह अट्ठे छियानवे, बारह कम बारह और नौ इक्कीस, आपका मिश्रधन कितना आ गया? इक्कीस हजार छह सौ। इक्कीस हजार छह सौ का मिश्र धन हो जाएगा, अमाउंट हो जाएगा। अमाउंट का मतलब क्या होता है? इस इक्कीस हजार छह सौ में आपका अट्ठारह हजार मूलधन तो है ही है और तीन हजार छह सौ आपका ब्याज भी है, तभी तो ये इक्कीस हजार छह सौ बना। यस, तो ये चीज आपको क्लियर हो गई बहुत अच्छे से। एक लास्ट सवाल देता हूं और फिर अपनी पीडीएफ की तरफ चलेंगे। सवाल क्या है कि कोई मूलधन है, कोई मूलधन है कितना? दस हजार रुपया, दस हजार रुपया। मिश्रधन कितना हो गया? मिश्रधन हो गया आपका पंद्रह हजार रुपया, पंद्रह हजार रुपया मिश्रधन हो गया। यस, पंद्रह हजार रुपया मिश्रधन हो गया। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो आपकी दर है, ब्याज की जो दर है, वो आपकी दस परसेंट वार्षिक है, दस परसेंट वार्षिक है। तो आपको समय पूछेगा, समय कितना है, दस परसेंट वार्षिक है, समय कितना है। देखो बड़ा मजा आएगा सवालों करने में, बड़े मतलब टेंशन तो लेनी ही नहीं है, हड़बड़ी जल्दबाजी ये ये सब नहीं, इस क्लास में नहीं, आराम से बैठो, नहीं कर पा रहे हो तो सामने देखो, मजा आएगा देखने में। सवाल ने कहा कि मूलधन दस हजार रुपया है, मिश्रधन पंद्रह हजार हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है, समय आपसे पूछ लिया। अब ये कैसे करें सर? आप मुझे एक बात बताओ, दस हजार रुपया जो है ये कितना बना है? ये पंद्रह हजार रुपया बना है। बच्चे मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दो, कितने परसेंट बन गया, कितने समय में बन गया, वो अपने आप आ जाएगा, उसकी टेंशन तुम लो ही मत। आप मुझे ये बता दो कि ये दस हजार रुपया पंद्रह हजार बन गया, कितना पर कितना ब्याज दिया? आप कहेंगे सर इसने जो ब्याज दिया है ना ये पांच हजार रुपया का दिया है। अब मेरा अगला सवाल आपसे है कि ये जो पांच हजार रुपया ब्याज मिला है ये दस हजार का कितना परसेंट है?
जल्दी से मुझे बता दो। आप कहेंगे सर दस हजार रुपया ब्याज पे गया था, वो पंद्रह हजार हो गया, यानी कि उसने पांच हजार रुपया ब्याज पर लिया। अब ये पांच हजार रुपया इस दस हजार पर ही मिला होगा, मूलधन पर मिलता है ब्याज, तो दर कितने प्रतिशत ब्याज हो गया? आप कहेंगे सर पांच हजार रुपया ब्याज का कितने पर, दस हजार रुपया पर, और गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो खत्म, दो से दो खत्म, सर ये तो पांच पचास परसेंट बन गया। कितना परसेंट? पचास परसेंट। अरे कुछ समझ में आ रहा है कि यहां पर मैंने देखा क्या पिछले सवाल में, यहां पर जो ये पचास परसेंट ब्याज बना है, ये इसका मतलब है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा दस परसेंट रहा होगा। दस परसेंट को मैंने समय से गुणा किया होगा, दस परसेंट को बच्चे मैंने समय से गुणा किया होगा, तभी तो वो पचास परसेंट बना होगा। भाई एक साल के ब्याज को मैंने समय से गुणा किया होगा तभी तो वो पचास परसेंट ब्याज बना होगा। ये बात क्लियर हुई आपको? मैं फिर से रिपीट करता हूं, दस हजार रुपया ब्याज पे गया, दस हजार रुपया ब्याज पे गया, दस हजार रुपया ब्याज पे गया, पंद्रह हजार रुपया वो मिश्रधन हो गया। मिश्रधन से क्या मतलब समझे कि उसमें मूलधन और ब्याज दोनों जुड़े हुए हैं। पंद्रह हजार हो गया। रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है और समय उसने पूछ लिया। मैंने आपसे कहा कि मुझे बता दो कितने परसेंट ब्याज बना। आप कहेंगे सर दस हजार रुपया दिया, पंद्रह हजार मिश्रधन हो गया, पांच हजार रुपया ब्याज का था। मैंने कहा कितना परसेंट है ये पांच हजार, तो आपने कहा पांच हजार बटे मूलधन कितना है दस हजार और गुणा सौ। सर ये पचास परसेंट बना, ये पचास परसेंट बना, पचास परसेंट बना, यस। अब ये पचास परसेंट कैसे आया होगा? ये पचास परसेंट आया होगा जब मैंने दस परसेंट को समय से गुणा किया होगा, भाई दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल से, तभी ये पचास परसेंट बना होगा। तो यहां से समय कितना आ गया, पूरा पांच बार कटेगा, यानी कि समय कितना आ गया बच्चे, समय आ गया पांच वर्ष। कितना आ गया, समय आ गया आपका पांच वर्ष। बड़ा प्यारा चीज है, है ना। तो अब मैं इसको आपको फॉर्मूले से भी करा देता हूं। फॉर्मूले से कैसे भाई, मूलधन और मिश्रधन, ब्याज कितना मिल गया, साधारण ब्याज कितना मिल गया, साधारण ब्याज मिल गया पांच हजार। आप जानते हो साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ होता है, ठीक है। तो यहां से समय निकाल लो, दो जीरो से दो जीरो खत्म, तीन जीरो से तीन जीरो खत्म, समय कितना आ गया पांच वर्ष। ऐसे भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। समय कितना आ गया पांच वर्ष, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये तो बड़ा पुराना तरीका है, कॉन्सेप्ट के पीछे भागो, है ना। ये तो कभी आपको अटका के खड़ा कर देगा, कभी भी अटका के खड़ा कर सकता है ये आपको, ठीक है। ओके चलो एक इस पे एक सवाल और देता हूं। ये सवाल ही है यार, मैं अपनी लैंग्वेज में लिख रहा हूं, मैं बोर्ड पे छपा हुआ नहीं ला रहा हूं, ये सवाल ही है, ये सवाल ही है सारे, ये बनते हैं सवाल। मैंने कहा मूलधन है मूलधन है आठ हजार रुपया, मिश्रधन हो गया, मिश्रधन हो गया बारह हजार रुपया, समय, समय है आपका पांच वर्ष, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दो कितना है, दर कितनी है। तो अब आप कैसे करेंगे, जल्दी से बताओ अब आप कैसे करेंगे। आप कहेंगे कि सर मूलधन आठ हजार रुपया है, मिश्रधन बारह हजार है, यानी कि कोई आठ हजार रुपया ब्याज पर गया होगा, आठ हजार रुपया ब्याज पर गया होगा और वो बारह हजार रुपया बन गया, तो सर इसने तो चार हजार रुपया ब्याज का कमा लिया, इसने तो चार हजार रुपया ब्याज का कमा लिया। मैंने कहा कितना परसेंट बन गया ये चार हजार रुपया, तो आप कहेंगे सर चार हजार बटे मूलधन कितना है, मूलधन तो आठ हजार रुपया है और गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो खत्म, आठ पंजे चालीस, यानी कि आपका आएगा पचास। ये पचास परसेंट बना है सर, कितना? ये पचास परसेंट बना है। अब ये पचास परसेंट कैसे आया होगा? ये आया होगा जब आपने एक साल के रेट को पांच वर्ष से गुणा किया होगा, तभी तो पचास परसेंट बना होगा भाई, तभी तो इतने वर्ष, पांच साल, पचास परसेंट ब्याज बना होगा जब आपने रेट ऑफ इंटरेस्ट को पांच साल से गुणा किया होगा। तो यहां से रेट कितना आ गया, पांच धाम पचास, यानी कि आपका रेट आ गया दस परसेंट। कितना आ गया भाई? रेट आ गया दस परसेंट। तो चीजें आपको क्लियर हुई, बहुत अच्छे से हुई होंगी क्लियर। चलिए सवाल की तरफ चलते हैं एक बार। ये देखना सवाल एक बार बच्चे, फॉर्मूले से ही करा देता हूं ये सवाल आपको, है ना, बिना फॉर्मूले के थोड़ा ज्यादा लग जाएगा। फॉर्मूला भी पैरेलल हमारा चलता रहना चाहिए, फॉर्मूला हमारा पैरेलल चलता रहना चाहिए, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने दिमाग में सेट कर रखा है पहले से दो तीन जगह पढ़ के कि फॉर्मूले से ही पढ़ना है, उसके अलावा कुछ पढ़ना ही नहीं। तो मुझे दोनों से पढ़ाना पड़ेगा बच्चे, ताकि जो बच्चे पहली बार पढ़ रहे हैं वो इस फ्रेश कॉन्सेप्ट से तैयार हों, और जो पुराने बच्चे हैं वो अपने बेसिस पर टिके रहें, जो बदलना ही नहीं चाहते हैं। जो उसने कहा चार सौ रुपए की राशि पर पांच वर्ष तिहत्तर दिनों, पांच परसेंट वार्षिक दर से तिहत्तर दिनों का साधारण ब्याज कितना होगा, बताओ जल्दी से। चार रुपया हो जाएगा सीधा सीधा, बिल्कुल चार रुपया हो जाएगा। क्यों? आप जानते हैं एक वर्ष में, एक वर्ष में कितने दिन होते हैं? तीन सौ पैंसठ। अब ये मत कहना कि सर तीन सौ छियासठ भी होते हैं बच्चे, हम आइडियल ईयर जब मैथमेटिक्स में सवाल कर रहे होते हैं तो एक वर्ष हम तीन सौ पैंसठ की मानते हैं, बशर्ते सवाल में दिया ना हो। अगर वो तीन सौ छियासठ की मनवाता तो वो लिखता, वो लिखता, लीप वर्ष लिखता, लेकिन हम मान के चलेंगे तीन सौ पैंसठ दिन। ओके, तो आप मुझे, मैं दोनों तरीके से कराऊंगा, आप मुझे बताओ अगर एक साल का जो ब्याज है वो पांच परसेंट है, अब तिहत्तर दिनों को अगर मैं वर्ष में बदलूं, अगर मैं तिहत्तर दिनों को वर्ष में बदलूं तो आप कहेंगे सर तिहत्तर बटे तीन सौ पैंसठ इतने वर्ष बनते हैं। तिहत्तर दिनों को अगर मैं वर्ष में बदलूं तो ये तिहत्तर बटे तीन सौ पैंसठ वर्ष बनते हैं, इतने वर्ष। ये पूरा पांच बार कटता है, पूरा पांच बार। यानी कि आप कहोगे सर तिहत्तर दिन का जो मतलब है ना वो एक बटे पांच वर्ष होता है, एक बटे पांच। तो अगर एक साल का जो ब्याज है वो पांच परसेंट है तो एक बटे पांच वर्ष का ब्याज कितना होगा बच्चे? आप दोनों को गुणा कर दो, आप दोनों को गुणा कर दो सर, एक परसेंट बन जाएगा, एक परसेंट बन जाएगा पांच से पांच कट के। तो भाई इस चार सौ का एक परसेंट निकाल लो, चार सौ गुणा एक बटे सौ, यानी कि ब्याज जो मिलेगा मुझे कितना मिलेगा? चार रुपया। ब्याज कितना मिलेगा? चार रुपया। कोई ज्यादा लंबी चौड़ी कैलकुलेशन ही करनी ना पड़ी आपको तो। चलो फॉर्मूले से भी कर लेते हैं। साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन है चार सौ, दर कितनी है पांच परसेंट, समय कितना है तिहत्तर दिन, और बटे तीन सौ पैंसठ इसमें करेंगे साल में बदलने के लिए, और बटे सौ। ये सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे? दो जीरो से दो जीरो खत्म, तिहत्तर पंजे, पांच से पांच गया, तो एस आई बराबर कितना आ गया? चार। जो तरीका आपको बेस्ट लगे, मेरे हिसाब से चलोगे तो ये तरीका आपको बहुत आगे तक ले जाएगा, बहुत आगे तक। फॉर्मूला बहुत लिमिटेड चीजों के में लगता है यार, सवाल ने कुछ चेंज कर दिया बदल जाएगा। आप खुद सोचो, अब ये फॉर्मूले बेस्ड अगर सवाल बनने लगे तो एग्जाम में तो कंपटीशन बनेगा ही नहीं, लेकिन अगर आप कॉन्सेप्ट के हिसाब से चलोगे ना, वो कितना ही आपको घुमा ले, आपको कोई दिक्कत उसमें नहीं होगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो सवाल को देखिए एक बार, देखेंगे एक बार सवाल को क्या है। उसने कहा कौन सी राशि छह परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में पांच सौ पिचानवे पॉइंट दो हो जाएगी, इतनी हो जाएगी। देखना छह परसेंट का रेट है चार साल में। देखो जब सवाल कहे ना इतनी हो जाएगी बच्चे, वो मिश्र धन की बात करता है, वो अमाउंट की बात करता है, यानी कि जो मेरा पांच सौ पिचानवे पॉइंट दो है ये मिश्र धन है, ये मिश्र धन है, अमाउंट है। इसमें मेरा ब्याज भी होगा और इसमें मूलधन दोनों जुड़कर रहे होंगे। अब आप मुझे बताओ अगर एक साल का ब्याज छह परसेंट तो चार साल का ब्याज कितना होगा?
साधारण ब्याज का तो खूबसूरती ही यही है यार, सीधा सीधा गुणा कर दो। आप मुझे बताओ, अगर एक साल का छह परसेंट तो चार साल का मैं साधारण ब्याज पूछता हूं, चार साल का हो जाएगा छह गुणा चार यानी कि चौबीस परसेंट। और मिश्रधन अमाउंट कितना होगा, सौ परसेंट में जोड़ देंगे सर, अमाउंट कितना होगा सौ परसेंट में जोड़ देंगे, अमाउंट हो जाएगा एक सौ चौबीस परसेंट। और ये किसके बराबर है, 595.2। एक परसेंट बराबर किसके, 595.2 बटे 124। तो भाई आपको निकालना है 100 परसेंट का मान, उठाकर 592.2 को 100 से गुणा कर दो, ये आपका आंसर आ जाएगा। यहां पर कुछ नहीं करना पड़ा आपको, जस्ट कैलकुलेशन करनी है थोड़ी बहुत, थोड़ी बहुत वो भी। बताइए जल्दी से आंसर कितना होगा भाई। ये पॉइंट हटेगा बटे जीरो आएगा, यस जीरो से जीरो खत्म, चार से कटेगा क्या, चार तिया बारह, चार एकम चार, चार एकम चार, एक, चार चौके सोलह, तीन, चार अट्ठे बत्तीस, तीन, चार अट्ठे बत्तीस, इकतीस से कटेगा क्या ये, इकतीस चौके एक सौ चौबीस और इकतीस अट्ठे, पूरा अड़तालीस बार कटेगा, तो आंसर कितना आ गया चार सौ अस्सी। चार सौ अस्सी क्या बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब है ना, बिल्कुल सही जवाब। आंसर कितना होगा 480। क्या किया आपको पता चला, एक साल का छह परसेंट तो चार साल का चौबीस परसेंट, चार साल का चौबीस परसेंट। मिश्रधन दिया हुआ है तो सौ परसेंट में जोड़ देंगे तो एक सौ चौबीस परसेंट बनेगा, और वो किसके बराबर है, इसके, तो एक परसेंट किसके, इसके बराबर, तो सौ परसेंट गुणा सौ, आंसर आ गया चार सौ अस्सी, यानी कि यही आपका मूलधन होगा चार सौ अस्सी रुपया। ओके, सौ प्लस चौबीस क्यों लिखा, आप लेट आए हो, अब क्लास को शुरू से देखना, मैं बता, आपको पता चल जाएगा सौ प्लस चौबीस क्यों किया है बच्चे। देखो ये सवाल करो जल्दी से, इस तरह का सवाल कराया था मैंने आपको भी, जब मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा था तभी बताया था मैंने आपको। यस देखना, उसने कहा कितने वर्ष में नौ सौ रुपए साढ़े पांच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से एक हजार अट्ठानवे हो जाएगा। अभी तो कराया था थोड़ी देर पहले जब मैं सवाल करा रहा था आपको कि मूलधन दिया था, मिश्रधन दिया था, दर दे दी थी, समय पूछ लिया था, पचास परसेंट ओवरऑल आ रहा था कि दर को समय से गुणा किया होगा पचास परसेंट बना, वही सेम कॉन्सेप्ट है। आप देखो तो सही कि मूलधन प्रिंसिपल कितना है नौ सौ, मिश्रधन कितना है एक हजार अट्ठानवे। मैं कहता हूं ब्याज कितना बना है परसेंट में बताना है, तो भाई यहां पर आप देखोगे सर एक सौ अट्ठानवे रुपया ब्याज बना, भाई नौ सौ रुपया ब्याज पर गया और एक हजार अट्ठानवे रुपया बन गया, तो वो कितना बना है सर एक सौ अट्ठानवे रुपया बना है, और कितने पर, नौ सौ पर, और गुणा सौ, ये गया, आएगा नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह। सर ब्याज बना है बाईस परसेंट, कितना बना है बच्चे, ब्याज बना है बाईस परसेंट। ये बाईस परसेंट कैसे आया होगा?
कैसे आया होगा? जब मैंने साढ़े पांच परसेंट वार्षिक दर को समय से गुणा किया होगा तब जाकर यह बाईस परसेंट ब्याज बना होगा। साढ़े पांच परसेंट का मतलब है ग्यारह बटे दो को जब मैंने समय से गुणा किया होगा तब जाकर यह बाईस परसेंट बना होगा, तब जाकर यह बाईस परसेंट बना होगा। यस, तो समय कितना आ गया? ग्यारह दूनी बाईस और दो दूनी चार। बच्चे समय कितना आ गया? समय आ गया सर चार वर्ष। समय कितना आ गया? चार वर्ष। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। आंसर कितना आ गया? आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, चार वर्ष, है ना। क्योंकि भाई मैंने तो जो नौ सौ से एक हजार अट्ठानवे बना है ना, एक सौ अट्ठानवे ब्याज मुझे नहीं पता कितने साल में बना, आपको पता है नहीं पता, तो मैंने कहा एक सौ अट्ठानवे रुपया ब्याज नौ सौ पर कितना परसेंट बना रहा, ओवरऑल कितना परसेंट। तो आपने देखा सर ओवरऑल तो ये बाईस परसेंट बना रहा है। अब ये बाईस परसेंट कैसे आया होगा? जब मैंने इस रेट ऑफ इंटरेस्ट को समय से गुणा किया होगा, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल गुणा करने के बाद ही तो ये ब्याज बना होगा बाईस परसेंट। तो मैंने ग्यारह बटे दो को समय से गुणा किया, आपका आंसर आ गया चार परसेंट। ठीक है, अब आपके दिमाग में थोड़ा सा स्क्रू टाइट हो रहा है कि सर हाँ अब जाकर हमें थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे। जल्दी से इसको और बता दो, तो फिर इसका आंसर और बता दो जल्दी से क्या होगा कि साधारण ब्याज की किस दर से बारह सौ रुपए पर ढाई वर्षों में ढाई सौ रुपया ब्याज हो जाएगा। एक सौ अट्ठानवे कहां से आया भाई साहब मेरे? नौ सौ रुपया मूलधन, एक हजार अट्ठानवे मिश्रधन। नौ सौ रुपया मूलधन है, इतना रुपया ब्याज पर गया, मिश्रधन कितना है वन जीरो नाइन एट, तो ब्याज कितना होता है? ब्याज होता है मिश्रधन में से नौ सौ रुपया मूलधन घटा दो, कितना आएगा वन नाइनटी एट, ये ब्याज है। ऐसे आया एक सौ अट्ठानवे। ओके चलो सवाल देखते हैं, साधारण ब्याज की किस दर से बारह सौ रुपए पर ढाई वर्ष का जो ब्याज है वो ढाई सौ रुपया है। अब आपको ब्याज दे दिया यहां पर, लेकिन ये नहीं बताया आपको कि कितने परसेंट पर होगा ये वार्षिक। लेकिन आप जानते हैं ये ढाई सौ रुपया ब्याज मिला है किस पर, बारह सौ पर। तो आप एग्रीगेट बना लो, कितना परसेंट बना एग्रीगेट, कितने परसेंट बना, ओवरऑल कितना परसेंट बना। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। ढाई सौ रुपया का साधारण ब्याज, मूलधन है बारह सौ, समय कितना है, दर कितनी है नहीं पता, समय है ढाई वर्ष यानी कि पांच बटे दो वर्ष, और बटे आप सौ भी कर लो। यहां से रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालेंगे, ये गया दो छिक्के बारह, पांच से जाएगा पच्चीस बार, दो तिया छह, दो पच्चीस, तो रेट कितना आ गया पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन परसेंट, या फिर आप कहोगे आठ सही एक बटे तीन परसेंट, ऐसे भी आप निकाल सकते हो। आपको अभी लगेगा कि सर यही तो बढ़िया है, फॉर्मूला ही तो बढ़िया सर, लेकिन आगे जो मैं सवाल कराऊंगा ना, ये फॉर्मूला फेल हो जाएंगे सब, बहुत बड़े बड़े मेथड में ले जाएंगे ये फॉर्मूले आपको। अभी छोटे सवालों में आसान लगते हैं फॉर्मूले, लेकिन सवाल की लैंग्वेज अगर चेंज कर दी ना तो फॉर्मूले घूम जाते हैं। जैसे जीपीएस आप कहीं लगाओ, कभी आपके साथ हुआ होगा, मेरे साथ तो बहुत बार हुआ है, जीपीएस आप लगाओ, कभी कभी जीपीएस ऐसे रास्ते पे ले जाके फंसा के खड़ा कर देता, ना तो आगे जा सकते हैं ना पीछे निकल सकते हैं, ना तो गाड़ी को बैक कर सकते हो ना आगे जा सकते हो, आप खड़े रहो वहीं पे और जीपीएस वहीं घूमता रहेगा, वहीं घूमता रहेगा। तो वो वाली चीज है कि फॉर्मूला जो है कभी-कभी ऐसे रास्ते पर ले जाकर खड़ा कर देगा आपको, ना तो आप आगे जा सकते हो ना पीछे आ सकते हो, वही जीपीएस वाला सीन है। तो कॉन्सेप्ट पे भगो, कॉन्सेप्ट यानी कि पूछते पाछते चलो भाई साहब ये रास्ता किधर जाएगा, वो कॉन्सेप्ट है। वो जो वहां के लोकल्स हैं कि भाई साहब ये ऐसे ऐसे निकल जाना, ऐसे फंस जाओगे, ऐसे मत जाना, तो पूछ लिया करो रास्ता, कंप्लीट जीपीएस पे डिपेंड मत रहा करो। तो यहां पर चलते हैं, हम्म, चलो देखते हैं। साधारण ब्याज की किस दर से बारह सौ रुपए जो है ढाई सौ रुपया ब्याज बनाया, तो ओवरऑल कितना परसेंट बनाया है, ढाई सौ बटे बारह सौ और इंटू हंड्रेड, तो दो जीरो से दो जीरो खत्म, दो से जाएगा दो छिक्के बारह और दो से जाएगा एक सौ पच्चीस, यानी कि आप कहेंगे सर एक सौ पच्चीस बटे छह परसेंट, एक सौ पच्चीस बटे छह परसेंट बनाया है इसने ओवरऑल। अब 125% कैसे आया होगा? जब मैंने रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि दर को ढाई वर्ष से, ढाई वर्ष यानी कि पांच बटे दो वर्षों से गुणा किया होगा, तभी जाकर ये 125 बटे छह परसेंट बना होगा। तो पांच से जाएगा पूरा 25 बार, दो से नीचे वाला कट जाएगा तीन बार, तो आर का मान कितना आ गया पच्चीस बटे तीन परसेंट। यार इसमें क्या था, कुछ भी नहीं था, उससे तो कितना आसान है ये पच्चीस बटे तीन परसेंट। यस, चलो ये सवाल करो जल्दी से, देखेंगे एक बार सवाल को क्या है। कोई राशि 10% वार्षिक ब्याज की दर से कितने समय में डेढ़ गुना हो जाएगी? कितने समय में डेढ़ गुना हो जाएगी बताओ जल्दी से। कोई राशि 10% वार्षिक ब्याज की दर से कितने वर्ष में डेढ़ गुना हो जाएगी? पांच वर्ष में 50% ब्याज बनेगा यार, 50% ब्याज बनेगा।
कॉन्सेप्ट मैं कह रहा हूं, मैं मानता हूं कॉन्सेप्ट अच्छा है, लेकिन समझने में बहुत हैवी है। आपको आराम से बैठ के दिमाग को खाली करके जब समझना होगा कॉन्सेप्ट, दिखने में अच्छा लग रहा होगा लेकिन बहुत हैवी, बहुत डीप कॉन्सेप्ट है। जैसे इस सवाल का आंसर पांच परसेंट है, मुझे देख के समझ में आ गया पांच परसेंट है। कैसे? मुझे एक बात बताओ, कोई भी संख्या डेढ़ गुनी कब होती है बच्चे? डेढ़ गुनी कब होती है? डेढ़ गुनी होती है और हो जाएगी का मतलब है, डेढ़ गुनी हो जाएगी का मतलब है ये मिश्र धन की बात कर रहा है। कोई भी धनराशि जब होती है ना कि पंद्रह हजार हो गई, डेढ़ गुना हो गई, दस गुना हो गई, वो मिश्र धन की बात करेगा। किसकी? मिश्र धन की। आप मुझे बताओ यहां पर, यहां पर डेढ़ गुना होने का क्या मतलब है कि सौ परसेंट मूलधन तो होगा ही होगा, पचास परसेंट ब्याज मिलेगा। डेढ़ गुने का मतलब डेढ़ सौ परसेंट होता है सर। भाई एक गुने का मतलब कितना? एक गुना सौ परसेंट, दो गुने का मतलब दो सौ परसेंट, तीन गुने का मतलब तीन सौ परसेंट, चार गुने का मतलब चार सौ परसेंट। तो डेढ़ गुने का मतलब क्या हो गया? डेढ़ गुने का मतलब डेढ़ सौ परसेंट, और डेढ़ सौ परसेंट यानी कि सौ परसेंट मूलधन और पचास परसेंट ब्याज, तभी तो डेढ़ गुना बनी है। अब ये पचास परसेंट ब्याज कैसे आया होगा? ये आया होगा जब आपने दस वर्ष को समय से गुणा किया होगा, दस वर्ष को समय से गुणा किया होगा, दस परसेंट को, दस परसेंट को समय से गुणा किया तभी तो पचास परसेंट ब्याज मिला। दस पंजे पचास यानी कि पांच वर्ष। <laughs> लेकिन ये आपका दिमाग घुमा देगा, ये दिमाग घुमा देगा, मैं जानता हूं रीजन है उसका, क्योंकि आपने चीजें अभी उतने डीप में नहीं सीखी, अब सीख रहे हो, भरोसा करके सीखो कि यही सीखना है। आप मुझे बताओ डेढ़ गुने का मतलब क्या होता है? एक गुना सौ परसेंट, दो गुना दो सौ परसेंट, तो डेढ़ गुना क्या होता है? डेढ़ गुना होता है आपका डेढ़ सौ परसेंट, यानी कि वो धनराशि डेढ़ सौ परसेंट हो गई। हो गई का मतलब है डेढ़ सौ परसेंट उसका मिश्र धन है। सौ परसेंट ब्याज का अलग कर दो, पचास सौ परसेंट मूलधन अलग कर दो, पचास परसेंट ब्याज बनेगा। वो ब्याज ही पूछ रहा है किस दर से, तो ये पचास परसेंट कैसे आया होगा? जब आपने दस परसेंट को समय से गुणा किया होगा, दस परसेंट को समय से गुणा किया होगा तब जाकर ये पचास परसेंट आया होगा। चलो इसको हम फॉर्मूले से भी कर लेते हैं, फॉर्मूले से भी कर लेते हैं। दो दो, दो एकम दो और एक, तीन बटे दो होता है। तीन बटे दो हो गई, इसका क्या मतलब है? तीन बटे दो हो गई से आप क्या समझते हो? तीन बटे दो हो गई से आप समझते हो कि दो अगर मूलधन है, दो अगर मूलधन है तो तीन रुपया क्या है? तीन रुपया मिश्र धन है। भाई हो जाने का मतलब है, तीन बटे दो हो जाने का मतलब है कि दो अगर मूलधन है तो तीन रुपया मिश्रधन हो गया। तो ब्याज कितना होगा? ब्याज जल्दी से बता दो, ब्याज कितना होगा? तीन माइनस दो यानी कि एक रुपया ब्याज का होगा। साधारण ब्याज बराबर मूलधन कितना है? दो, दर कितना है? दस, समय आपको निकालना है और बटे सौ। इससे ये गया दो पंजे दस, समय कितना आ गया? इधर जाएगा पांच वर्ष।
समय कितना आ गया भाई? पांच वर्ष। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल सही जवाब है। फॉर्मूले से भी आप कर सकते हो, कॉन्सेप्ट से भी आप कर सकते हो। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि जब ये क्लास खत्म हो जाए ना तो इसको आप दोबारा जरूर देखना, दोबारा जरूर देखना। हंड्रेड तो छोड़ो, पांच सौ परसेंट समझ में आएगी ये क्लास और आपको मजा आएगा। फॉर्मूला आप कहोगे हटाओ फॉर्मूले को, क्या रखा है फॉर्मूले में, कुछ नहीं रखा है ना, कुछ नहीं रखा। दोबारा देखना राहुल कुमार भाई, एक बार फिर से क्लास देखोगे ना हंड्रेड परसेंट, और डबल स्पीड पे करके कभी क्लास मत देखो। समय निकालो, दो बार दो पार्ट्स में देखो, लेकिन सिंगल स्पीड पे देखो। मास्टर को कभी मत नचाओ इधर उधर। तो कितना आएगा इस सवाल का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कल को हम यहीं से शुरू करेंगे क्लास को, ओके। तो बाकी मैंने दोनों चीजें आपको पढ़ाई हैं, कॉन्सेप्ट भी और फॉर्मूला भी। आपको जो अच्छा लगे कॉन्सेप्ट सीखना, एक बार फिर से देखना, ये क्लास देख लो, बाकी तो आगे आगे दौड़ेंगे क्लास, ओके। तो एक बार क्लास अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके जरूर जाना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।